सभी स्टूडेंट्स और अभिभावक को नमस्कार। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं EWS DG Delhi के 2023-24 सेशन के एडमिशन प्रोसेस नर्सरी के जी और क्लास वन के अभी चल रहे थे, जिसमें कि पहली लॉटरी रिजल्ट आ चुका था और अभी दूसरा आना बाकी है। तो उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं कितनी सीट अभी वैकेंट रह रखी है दूसरी लिस्ट वालों के लिए। यही एक बहुत अच्छी खबर है कि बहुत सारी सीट्स अभी दूसरी जो लिस्ट का वेट कर रहे हैं जो पेरेंट्स, उनके लिए खाली है अभी। तो अभी जो देखिए एक नोटिफिकेशन आया है जिसमें अब इसमें ये बता रखा है क्लियर कि कितनी सीट्स बाकी हैं दूसरी लिस्ट के लिए, तीसरी लिस्ट के लिए। तो मैं बता देता हूँ इसमें डिटेल में, और कब तक आएगी ये जो दूसरी लिस्ट, इसका भी बताएंगे। Under the right of education जो आरटी एक्ट के अकॉर्डिंग जो 25% सीट्स जो रिजर्व रखी जाती है गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स में, जिसमें E W S O D G C W S N category को एडमिशन दिए जाते हैं, इसमें से अभी 7700 सीट्स अभी भी रिजर्व्ड है प्राइवेट स्कूल में, वो खाली हैं, ठीक है, जो कि EWS DG और C W S N category को दी जाती हैं, उनमें से अभी भी खाली है। ये डाटा किस डेट को आया था? 13 अप्रैल को। ये डाटा डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन ने ये सभी स्कूलों से ये डाटा मिला था। ये एकेडमिक सेशन 2023-24 के लिए है, जिसमें कि 32,000 टोटल सीट्स थी, उसमें से 7,000 के लगभग अभी भी खाली है, 24,000 के समथिंग सीट्स ही भरी गई थी। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है उनके लिए, उन पेरेंट्स के लिए जो कि सेकंड लिस्ट का वेट कर रहे हैं। लेकिन इन्होंने एक चीज़ और भी कह रखी है कि बहुत से पेरेंट्स को एडमिशन भी नहीं दिया गया उनके बच्चों को, जो जिनका फर्स्ट लिस्ट में नाम आ गया था, उनको या तो डॉक्यूमेंट्स के कारण या कुछ और दिक्कत के कारण उनका एडमिशन रिजेक्ट कर दिया था, ठीक है। और अभी जो डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन को जैसे ही ये डाटा स्कूल से मिलेगा, डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन ने मांग रखा है ये डाटा कि कितनी स्कूल, कौन कौन से स्कूल में कितनी सीट अभी वैकेंट है सेकंड थर्ड ड्रॉ के लिए, तो वो जैसे डाटा मिलेगा आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा कौन कौन से स्कूल में कितनी सीट्स अभी वैकेंट हैं, ठीक है। तो जैसे ही अपडेट होगा आपको इस चैनल पे मिल जाएगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। धन्यवाद।